Hello students, welcome to Global Online. So NTA UGC NET December 2023 examination से रिलेटेड एक बहुत इंपॉर्टेंट डिस्कशन आज हम करने वाले हैं। सो, इस वीडियो में तीन सबसे बड़े सवालों के जवाब मैं आपको देने की कोशिश करूंगी, जिसमें पहला सवाल है कि ऑफिशियल नोटिफिकेशन कब आएगी, कब स्टूडेंट्स को पता चलेगा कि एग्जाम का क्या शेड्यूल रहने वाला है, साथ ही ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म्स का प्रोसेस कब शुरू होगा और फाइनली दिसंबर एग्जामिनेशन की डेट्स क्या रहेंगी। ये सभी चीज़ें हम डिस्कस करेंगे एंड उसके साथ ही कुछ ऐसे ट्रिक्स भी मैं आपको बताऊंगी जो आपको 100 दिन के अंदर अंदर जेआरएफ लेने में मदद करेंगे। तो आप सभी स्टूडेंट्स इस सेशन में एंड तक बने रहिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट डिस्कशन आज का रहने वाला है। सो एक्सपेक्टेड शेड्यूल की अगर हम बात करें सो आप जैसे देख सकते हो अभी सितंबर मंथ ऑलरेडी स्टार्ट हो चुका है एंड जैसा कि एनटीए के प्रीवियस जो काम करने का तरीका है उसके एनालिसिस के बेस पर हम ये प्रेडिक्ट कर सकते हैं कि सितंबर में 10 तारीख तक या 10 तारीख के आसपास का जो समय है एनटीए की तरफ से नेट एग्जामिनेशन का कोई ना कोई नोटिफिकेशन ज़रूर जारी कर दिया जाएगा। ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म्स की बात यहाँ पर मैं नहीं कर रही हूँ, मैं सिर्फ नोटिफिकेशन की बात कर रही हूँ, जिसमें हो सकता है कि एनटीए एक एक्सपेक्टेड शेड्यूल सभी स्टूडेंट्स के लिए जारी कर दे, एक एक्सपेक्टेड पूरा प्रोसेस क्या रहने वाला है वो सभी के लिए एनटीए जारी कर सकता है, जिसमें वो बताएंगे कि ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म्स कब भरे जाएंगे, एग्जामिनेशन की एक्सपेक्टेड डेट्स कब रहेगी, फॉर्म में जो भी आप लोगों को एडिटिंग करनी होती है, जो भी चेंजेस करने होते हैं, जो भी करेक्शन करनी होती है वो सब कब रहेंगी। इस तरीके का एक ओवरव्यू सा जो है शेड्यूल का वो एनटीए 10 सितंबर तक ज़रूर दे देगा। इस चीज़ में मैं काफ़ी ज़्यादा श्योर हूँ। इसी के साथ दूसरा सबसे बड़ा सवाल ये है कि ऑनलाइन फॉर्म्स तो जब एनटीए जारी करेगा उसके बाद क्या उसकी तैयारी 100 दिनों में हो जाएगी? तो मैं आप लोगों को यही सजेस्ट करना चाहती हूँ कि ये 100% श्योर है कि दिसंबर में आप सभी स्टूडेंट्स का ugc net examination ज़रूर कंडक्ट करवा दिया जाएगा और आज से ही आप लोग 100 डेज प्रिपरेशन प्लान को फॉलो करते रहिए। एंड मैंने आपको हमेशा बताया है एग्जाम की तैयारी करने से पहले आपको पेपर के पैटर्न को समझना ज़रूरी है एंड ugc net examination में Paper 1 को समझना बहुत ज़रूरी है क्योंकि ये सभी स्टूडेंट्स के लिए कॉमन पेपर होता है एंड इसमें आपको बिल्कुल भी हार्ड वर्क करने की ज़रूरत नहीं होती। इस पेपर में आप लोग अगर स्मार्ट वर्क करते हो, एक स्मार्ट स्ट्रेटेजी को फॉलो करते हो तो बहुत आसानी से 80 प्लस स्कोर किया जा सकता है। तो आप सभी स्टूडेंट्स के Paper 1 preparation के लिए कंप्लीट कोर्स हम लेकर आए हैं फॉर दिसंबर 2023 एग्जामिनेशन, जिसमें हम Paper 1 के टोटल 10 यूनिट्स को डेली लाइव लेक्चर्स के साथ कवर करवाने की आपको श्योरिटी देते हैं। हिंदी इंग्लिश दोनों लैंग्वेजेस में कोर्स अवेलेबल है।
फुल Syllabus Notes आपको PDF के फॉर्मेट में मिलेंगे, जिसको बहुत आसानी से आप अपने मोबाइल फोन में भी डाउनलोड करके पढ़ सकते हो। 60 प्लस Mock Test है दोनों लैंग्वेजेस में, जिससे जिसमें से as it is questions exam में आते हैं। साथ ही 2000 plus MCQ question bank में आपको मिलेंगे previous year questions, most repeated questions and most expected questions. हर एक क्वेश्चन के solution के साथ आपको डिटेल में उसका एक्सप्लेनेशन भी मिल जाएगी, जो कि एग्जाम को क्वालिफाई करने में आपको मदद करेगी। सो गिवन व्हाट्सएप नंबर्स पर जल्दी से कॉन्टैक्ट करके इस कोर्स को ज्वाइन कर लीजिए। एंड इसके लिए आपको फ्लैट 20% ऑफ अभी मैं दे रही हूँ, यानी कि सिर्फ और सिर्फ 3600 रुपीज पे करके आप इस कंप्लीट कोर्स को ज्वाइन कर सकते हो। इसके फ्री वीडियोस के एक्सेस के लिए Global Online App को डाउनलोड कीजिए। स्टोर सेक्शन पर सर्च बार में कोर्स का नाम लिखना है। कोर्स के ओवरव्यू के बाद आप कंटेंट पर क्लिक करोगे, आप यहाँ पर देख सकते हो कि एक ही बार सिर्फ आपको 3600 रुपीज पे करने हैं। लगातार 2 साल तक आप इस कोर्स का बेनिफिट उठा सकते हो। इसके बाद कंटेंट पर क्लिक करते ही आप यहाँ पर देखोगे डिफरेंट एजुकेटर्स के फ्री डेमो वीडियोस हैं, यूनिट वाइज फोल्डर्स हैं, जहाँ पर आपको Video Lectures, टेस्ट, हर एक चीज़ मिल जाएगी जो कि एग्जाम ओरिएंटेड वे में ही बनाई गई है। सो, जल्दी से गिवन नंबर्स पर कांटेक्ट कीजिए या सबसे बेस्ट ऑप्शन है Global Online App को डाउनलोड करके फ्री वीडियोस का एक्सेस उठा लीजिए। सो, जैसे कि हम बात कर रहे थे कि सितंबर टेंथ सितंबर तक कोई ना कोई नोटिफिकेशन आ जाएगी एंड हम ये एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि अक्टूबर के फर्स्ट वीक से या फिर 20 सितंबर के आसपास से ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म्स भरना शुरू हो जाएंगे। अब देखो, बहुत से बच्चे ऐसे हैं जो पहली बार एग्जाम देने के बारे में सोच रहे हैं। अगर आप सभी स्टूडेंट्स को ये नहीं पता कि क्या आप एग्जामिनेशन के लिए एलिजिबल हो, अगर आपको ये नहीं पता कि ऑनलाइन फॉर्म कैसे भरे जाते हैं, अगर आपको ये नहीं पता कि फॉर्म भरने से पहले आपको कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स अपने रेडी रखने हैं ताकि आपका फॉर्म कभी रिजेक्ट ना हो, तो ये कोई भी डाउट अगर है कमेंट करके बता दीजिए, मैं ज़रूर आपके लिए नेक्स्ट वीडियो में उसका आंसर लेकर आऊँगी। सो, जो भी डॉक्यूमेंट्स रहते हैं ये बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, ठीक है। सो एग्जाम में ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म भरने से पहले ये डॉक्यूमेंट्स आपको रेडी रखने हैं, उसकी लिस्ट अगर आप बोलोगे कमेंट करके तभी मैं शेयर करूंगी। इसी के साथ आगे बढ़ते हैं। सो देखो, आप लोगों का दिसंबर मंथ में ज़रूर एग्जाम होगा, तो हम ये एक्सपेक्ट करते हैं कि दिसंबर का लगभग जो फर्स्ट वीक है उसके एंड तक हम एक्सपेक्ट करते हैं कि एग्जामिनेशन स्टार्ट हो जाएंगे। एंड आपको पता ही है कि एग्जामिनेशन के अब एनटीए क्या करता है, एडमिट कार्ड्स एग्जाम से 3 या 4 दिन पहले ही रिलीज करता है। तो ये सारा एडमिट कार्ड और एग्जाम का जो फंडा है वो सारा दिसंबर में रहेगा एंड उससे पहले आप लोग अपनी तैयारी में लगे रहिए। हंड्रेड डेज प्लान ऑलरेडी मैं डिस्कस कर चुकी हूँ। ये जो कोर्सेज मैंने आपको बताए हैं ये हंड्रेड डेज में आपके complete paper one daily live lectures के साथ कवर करवाने की आपको श्योरिटी देते हैं। साथ ही कुछ यहाँ पर आपको ऐसे ट्रिक्स भी बताए जाएंगे जो कि बहुत स्मार्ट वे में Paper 1 में आपको अच्छा स्कोर करने में मदद करते हैं। अगर आप देखोगे ध्यान से, सो हंड्रेड डेज चैलेंज ले लीजिए, कंसिस्टेंसी के साथ स्टार्ट कर दीजिए। एंड जैसे कि मैं हमेशा हमेशा आप लोगों को से सिर्फ एक ही बात कहती हूँ कि Paper 1 हो या पेपर 2 हो, किसी भी पेपर से आप लोग पढ़ना स्टार्ट कर सकते हो, लेकिन दोनों पेपर्स को साथ में लेकर ही चलिएगा। ठीक है, दोनों पेपर्स को साथ में ही पढ़ना है। ऐसा नहीं है कि पेपर 2 अभी पढ़ लेते हैं, लास्ट का वन मंथ रहेगा तो Paper 1 पढ़ लेंगे, ये बिल्कुल भी नहीं करना है। डेली दोनों पेपर पढ़कर चलने हैं एंड जो भी इन पेपर में आपकी फेवरेट यूनिट है उस यूनिट से पढ़ना स्टार्ट कीजिए, जिसमें सबसे ज़्यादा इंटरेस्ट आपको लगता है उस यूनिट से पढ़ना स्टार्ट कीजिए, ताकि आप लोगों को पढ़ाई की आदत बन जाए, हैबिट हो जाए और आप लोग कंसिस्टेंसी के साथ पढ़ना अच्छे से सीख जाओ। ओके, सो इसी के साथ कोई भी डाउट है तो मुझसे आप डायरेक्टली व्हाट्सएप के थ्रू गिवन नंबर्स पर कांटेक्ट कर सकते हो। So thank you so much everyone for watching this video and I wish you all the very best.